दोस्तों नमस्कार, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। वैकेंसी न्यूज़ अपडेट लेकर हम एक बार फिर उपस्थित हैं। दोस्तों ये vacancy Cement Corporation of India Limited की है, CCI की वैकेंसी है, जिसके लिए न्यू दिल्ली से एडवर्टाइजमेंट जारी हुआ है। वैसे ये वैकेंसी असम यूनिट के लिए है, लेकिन इसमें ऑल इंडिया से कोई भी अप्लाई कर सकता है, क्योंकि ये केंद्र सरकार का एक उपक्रम है। दोस्तों ध्यान रखें, central government public sector undertaking है, इसलिए केंद्र सरकार के रूल इस पर लागू होते हैं। तो किसी भी स्टेट से आप इंडिया में यदि बिलोंग करते हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी बात, मैं रिजर्वेशन की, क्योंकि सबसे पहले वही क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि क्या अदर स्टेट से अप्लाई कर सकते हैं और क्या रिजर्वेशन का बेनिफिट मिलेगा, तो दोनों बातों के लिए यस है। इसके लिए कोई अदर स्टेट नहीं है क्योंकि ये इंडिया का है। असम में जो यूनिट है उसके लिए वैकेंसी निकाल रहे हैं, वो एक अलग चीज़ है। तो ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं और सभी को रिजर्वेशन का एज पर रूल बेनिफिट भी मिलने वाला है। अब रही बात कि पोस्ट कितनी है और सिलेक्शन कैसे होगा, तो इसके लिए हम बात कर लेते हैं। और चलिए डिटेल से सबसे पहले देखो, पोस्ट का नाम है Artisan ट्रेनिंग और इलेक्ट्रीशियन, वेल्डर, फीटर, माइनिंग और प्रोडक्शन, इन पांच ट्रेड के लिए इन्होंने पोस्ट दी है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं और कंप्लीट आपको दिखाई दे रहा है। हालांकि पोस्ट बहुत कम है दोस्तों, लेकिन किसी पांच का तो भला होगा। टोटल ओवरऑल बीस सीटें हैं लगभग, तो कोई बीस तो लगेंगी कम से कम। तो यदि आप क्वालिफिकेशन रखते हैं तो मैं चाहता हूं कि आप फॉर्म अप्लाई ज़रूर करें, क्योंकि कंपटीशन का एग्ज़ाम होगा, रिटन एग्ज़ाम आपका सीबीटी होगा, तो उसमें देखिए वही आगे जाएगा जिसकी अच्छी तैयारी है। तो कोई भी पांच सेलेक्ट हो सकते हैं। इलेक्ट्रिशियन की पांच सीटें हैं, फिटर की सॉरी वेल्डर की तीन, फीटर की चार, माइनिंग की दो और प्रोडक्शन की छः, इसमें टोटल सीटें हैं। मैक्सिमम एज सबके लिए सत्ताईस वर्ष है, ये आप ध्यान रखें, और ये तीस सितंबर दो हज़ार बीस के अकॉर्डिंग गणना की जाएगी। दूसरी बात, ये सत्ताईस वर्ष की एज जनरल के लिए मानी जाती है दोस्तों, इसको भी आप ध्यान रखें। तो बाकी जितनी भी कैटेगरी है उनको एज पर रिजर्वेशन छूट भी मिलेगा। ये जो हो रहा है ये अनरिजर्व और ईडब्ल्यूएस के लिए होगा, इनको कोई छूट नहीं है। और अगर मैं बात करूं कैटेगरी वाइज पोस्ट कितनी है, तो देखो ईडब्ल्यूएस के लिए भी है ना एक सीट इन्होंने दे दी है, दो जनरल की है, एक ओबीसी की, एक ईडब्ल्यूएस की। अब देखिए कुल मिलाकर के मैं आपको एग्जाम्पल सेट कर देता हूँ। मान लीजिए आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए तीन सीटें हो गई। टॉप थ्री में यदि आप आते हो तो हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन होगा। इसी तरह से ईडब्ल्यूएस में भी, इसी तरह से भी एससी में भी, यानी टोटल आपको दो जनरल की प्लस वन आपकी एक कैटेगरी की सीट है, वहाँ कंपटीशन फाइट करना होगा, सिलेक्शन के पूरे चांसेज है।
उसके लिए रिजर्वेशन और वो बाद की बात है। चलिए दोस्तों बात करते हैं क्रूशियल डेट इनके लिए क्या क्या रहने वाली है। तो लिंक जो है वो पाँच अक्टूबर से स्टार्ट हो चुका है और ये पच्चीस अक्टूबर तक रहेगा। पाँच अक्टूबर 2020 से लेकर के 25 अक्टूबर 2020 तक आप अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट इसकी 25 अक्टूबर की शाम पाँच बजे की है, ये भी ध्यान रखें। वही मैं क्वालिफिकेशन की बात करूँ तो ध्यान रखें कहीं कोई अलग से आपसे एक्सपीरियंस वगैरह की मांग नहीं की गई है। इलेक्ट्रीशियन में देखिए सिर्फ आपसे इतना कहा गया है कि matriculation with full time two year regular ITI from recognised institute of in electrician trade. देखिए कहीं N C V T S C V T नहीं लिखा तो आप अप्लाई कर सकते हैं, नो डाउट इसमें दोनों कर सकते हो। कोई अलग से एक्सपीरियंस वगैरह कुछ नहीं मांगा गया। हालांकि वेल्डर वालों से देखो एक साल की अप्रेंटिसशिप मांगी गई है, ठीक है, लेकिन फिटर इलेक्ट्रीशियन से अलग से कुछ नहीं, केवल आपका आईटीआई होना चाहिए इसमें। और रिजर्वेशन के लिए देखिए इन्होंने लिख दिया है स्पष्ट, एस सी एस टी को एज में पाँच वर्ष की और ओबीसी को तीन वर्ष की छूट भी है, ठीक है। आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं? अप्लाई करने के लिए आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करना है CCI की, जिसका वेबसाइट है C C I limited L T D dot in, C C I limited dot in, और इसमें कैरियर पर जाना है और वहाँ पर आपको अप्लाई का ऑप्शन मिल जाएगा, वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। पीडीएफ को आप भी डाउनलोड करें और अच्छे से इसको पढ़ें। मैं बात करता हूँ मेन तो syllabus इसका जो है और जो रिटर्न एग्ज़ाम होगा वो, हालांकि देखिए रजिस्ट्रेशन फ़ीस की भी मैं बात करूँ तो वो बहुत ज़्यादा है। अनरिजर्व और ओबीसी कैटेगरी जो है इनके लिए देखिए सात सौ पचास रुपये की फ़ीस रखी गई है। हालांकि ईडब्ल्यूएस को इसमें छूट दे दी है, ईडब्ल्यूएस और अदर कैटेगरीज दो सौ पचास रुपये की फ़ीस है। अब देखिए सिलेक्शन की बात करते हैं, मेन यही होता है दोस्तों। इसमें क्या एक रिटर्न एग्जाम होगा आपका, ठीक है, और रिटर्न एग्जाम में टोटल 120 क्वेश्चन होंगे। रिटर्न एग्जाम के दो पार्ट होंगे, ए और बी। पार्ट ए आपका टेक्निकल होगा जिसमें 70 क्वेश्चन होंगे, पार्ट बी आपका नॉन टेक होगा जिसमें 50 क्वेश्चन होंगे, यानी 50 और 70 तो 120 क्वेश्चन हो गए। सबसे अच्छी बात क्या है कि इसमें कोई किसी प्रकार की नेगेटिव मार्किंग नहीं है और किसी भी पार्ट को अलग से क्वालिफाई करने की ज़रूरत नहीं है। यानी ओवरऑल आपके 120 में से जितने नंबर आएंगे मेरिट उसी की बनेगी। ऐसा नहीं है कि आपको टेक्निकल में 50 परसेंट लाने ज़रूरी है या नॉन टेक में 50 परसेंट लाना ज़रूरी है, ऐसा यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं है। और दूसरी बात, नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो दोस्तों याद रखें टोटल क्वेश्चन अटेम्प्ट आपको करने ही है।
ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है अटेम्प्ट इसको करना, ठीक है। और अगर मैं डिटेल से सेकंड पार्ट की बात करूँ तो उसमें आएगा आपका general awareness, quantitative aptitude, English और रीजनिंग। ये आपके लिए यहाँ से क्वेश्चन रहने वाले हैं। पेपर हिंदी इंग्लिश दोनों में होगा। और एक अगर अलग भाषा की मैं बात करूँ, असम में सेंटर है तो आसामी भाषा भी इसमें आएगी। टोटल तीन भाषाएं जो है वो इसमें यूज की जाएगी। और टेस्ट इंडिया में कहीं भी हो सकता है। अगर असम में सेंटर आता है तो आपको आसामी भाषा मिलेगी, बाकी दो लैंग्वेज मिलेगी। इंडिया में कहीं और यदि आपका आता है टेस्ट तो आप इसमें से अटेंड कर सकते हैं। और उसके बाद की यदि मैं बात करूं तो दो चीज़ें और इसमें आपको ध्यान में रखनी है कि आपका बारह महीने का ट्रेनिंग होगा और यदि संगठन चाहे तो वो छः महीने के लिए उसको एक्सटेंड भी कर सकता है, यानी लगभग एक से डेढ़ वर्ष का आपका ट्रेनिंग होगा। ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद में आपको एक ट्रेड टेस्ट यानी परफॉर्मेंस असेसमेंट से गुजारा जाएगा, मतलब एक तरह से आपका ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा और जो जो कैंडिडेट उसमें सक्सेस हो जाएंगे उन सबको फिक्स कर दिया जाएगा लेवल नंबर तीन पर, जहां आपका बेसिक स्टार्ट होगा आठ हज़ार चार सौ रुपये से बीस हज़ार चार सौ रुपये तक। इसमें अदर अलाउंसेज जितने भी हैं वो भी इंक्लूड आपके रहने वाले हैं। यदि किसी कैंडिडेट का सक्सेसफुल वो नहीं हो पाता है तो उसमें एम्प्लॉयमेंट जो है वो संगठन नहीं देगा उसको। हालांकि ऐसा होता नहीं है, क्योंकि बारह महीने की ट्रेनिंग लेने के बाद आप जो है वहाँ पर बिल्कुल एक तरह से मैं ये कहूँ कि प्रैक्टिकली नॉलेज हो जाता है, तो ट्रेड टेस्ट में आप इजीली वहाँ पर सक्सेस हो जाएंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। रही बात बॉन्ड वगैरह की तो कोई दिक्कत नहीं है इसकी अलग से। और जब आपकी पहले बारह महीने के लिए ट्रेनिंग होगी तो आपको केवल फिक्स पेमेंट मिलेगी आठ हज़ार चार सौ रुपये। उसके बाद में आपको टी ए डी ए और अदर अलाउंसेज जितने भी हैं वो सब मिलने स्टार्ट हो जाएंगे। ट्रेनिंग के दौरान केवल आपको आठ हज़ार चार सौ रुपये मिलेंगे। तो बस दोस्तों यही थी मेन जानकारी। बाकी आप भी ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करके इस पीडीएफ को डाउनलोड करें और कंप्लीट इसके निर्देशों को पढ़ें। लेकिन मैं चाहता हूं कि आप फॉर्म ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि जनरल ओबीसी के लिए सात सौ पचास रुपये की फ़ीस है, बाकी सब के लिए तो दो सौ पचास रुपये की फ़ीस है। और इस तरह की अपॉर्चुनिटी मैं कहूँगा कि कम आती है। अब देखो इतना छोटा मैं ये कहूँ कि सिस्टम है तो वैकेंसीज तो इतनी ही आएगी, लेकिन हमें कोऑपरेट करना है और हम इसके अकॉर्डिंग चल सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें, फ्रेंड्स को भी शेयर करें और आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।